हमस्कारा मेरा नाम डॉक्टर सुनीता राना अगर्वाल है मैं एक आई सर्जिन हूँ लेकिन इसके इलावा अब मैं जेनेटिक सर्जरी जीन तेरपी और स्टेम सेल थेरपी भी करती हूँ हम डॉक्टर अगर्वाल हॉस्पिटल से हैं 15 इगल स्ट्रीट बैंगलो 25 जब भी हमको हैडेक होता है इसके कोई कारण होते हैं जब हम अपने पूरे शरीर को देखते हैं सबसे जादा नसे हमारी आंख के उपर ही हैं उसको हम कॉर्णियल नर्व्स कहते हैं यह क्यों है क्यो बंद करना हमारे लिए एक डिफेंस मेकानिजम है थाके हम अपने आंख को प्रोटेक्ट कर सके अब यही चीज रिफ्लेक्ट कर रही है आज की दुनिया में आज ड्राइनेस अब ड्राइनेस में नसों बहुत इरिटेट हो जाते हैं आंखे में पानी नहीं है नमी नहीं है इसके जरीए आप ऐसा समझे कि अगर मेरे हाथ में नमी नहीं है तो हम इसको पानी के आदे बकिट में नहीं डाल सकते हैं पानी नहीं जाएगा हमारे हाथ में लेकिन अगर हम क्रीम डालेंगे हाथ में तो हवा का जो पानी है वो क्रीम में जाएगा वो हमारे हाथ में हैंगे यही एक मेकानियद्जम है अंक के लिए भी हमारे आंक में एक ट्यर फिल्म को अमbyinkरीज करनी है अगर यह में कर पाएंगे अगर यह पोली अप्म्रक करती है देलिटियर कुकि यह जो इक्साइट हो जाते हैं वो हमको headache देते हैं अब यह headache यहां से यहां यहां से यहां यहां से यहां जाता है एक और जर्या है जिसको हम cluster headache कहते हैं stress related headache कहते हैं stress किसी भी तर्कीब से आ सकता है, emotional, social, financial, कोई भूर्मोनल, कोई भी तर्कीब से आता है, तब हमको headache, neck के back में आता है, यह भी आँख में reflect करता है, क्योंकि नसे सारी एक ही connection में आ जाती है, इसके लिए हमने क्या करना है, पहले तो हमें आख में नवी देनी है उसका एक जरिया है कि हम कोई भी नाइट क्रीम यूज करें आखों के बाहर artificial tears available है as over the counter कि कोई भी pharmacy बिना doctor के prescription के आपको यह artificial tears दे सकता है यह आप डालें आख के अंदर और एक multivitamin की गोली लीजिए क्योंकि बाहर दफा यह भी हो सकता है कि कोई vitamin की deficiency के जरिये आपको यह dryness आई है एक महत्व पॉइंट है कि आप एक चश्मा यूज करिये आपको चश्मे की पावर नहीं है लेकिन यह चश्मा आप समझे एक technology glass जब भी आप computer के सामने बैठें टीवी के सामने बैठें, mobile phone में कुछ करें तब आप यह चश्मा पहनिए इस चश्मे में anti-reflective coating होनी चाहिए इसके जरिये जो भी waves इन सब मशीनों से आ रहे हैं वो थोड़ी-थोड़ी कम हो जाएंगी अब एक और जरिया है हमको इसको treat करने का उसको बोलते हैं lacrimal silicone plug यह lacrimal silicone plug आता है अमेरिका से यह patented हुआ है सिर्फ एक छोटा सा canal है जो हमारे आखों का पानी नाख को ले जाता है यह हम इस canal में डाल के बंद कर देते हैं तो अब जो कुछ भी पानी आख में बंद रहा है थोड़ी देर और के लिए वो आख के अंदर रहेगा इसके जरीए आपका टियर फिलम इंटेग्रिटी थोड़ी देर और के लिए रहेगी अब हम इसके साथ आड़ करेंगे जीन तेरपी जहाँ पर हम आपका एक बूंद खून लिया मैना इंजेक्शन बनाया और इस इंजेक्शन आपके आख के स्किन में दिया इसके जरीए जो नाचरल आपके जो म्यूकस क्रियेट करते हैं वो सेल्स को वापस रिपैर करेंगे और आपके टियर फिलम को वापस लेके आजाएंगे